रिवीजन के कंटिन्यूएशन को जारी रखते हैं और देखते हैं कि कुछ नए क्वेश्चंस, जैसे द फर्स्ट वन इज़ जो मैंने आपके लिए कलेक्ट किया है कि सल्फ्यूरिक एसिड एक बहुत अच्छा ऑक्सीकारक है और निर्जलीकारक, निर्जलीकारक है। ठीक है, मतलब सल्फ्यूरिक एसिड एक, अ, बहुत अच्छा oxidising agent भी है और ये क्या काम करता है, ये बहुत अच्छा एक dehydrating agent भी है। तो इसके, अ, इसको अगर जस्टिफाई करना हो तो कैसे करेंगे, मतलब इसके कथन की अगर सत्यता की जांच करनी हो तो कैसे की जाएगी। तो देखिए, अ, sulphuric एसिड जो होता है, ये रहा sulphuric एसिड। आप इसको जब गर्म करेंगे, ठीक है, इसको हीट करने पर ये नेसेंट ऑक्सीजन बनाता है। क्या बनाएगा ये? नेसेंट ऑक्सीजन। क्या बना रहा है ये? नेसेंट ऑक्सीजन बना रहा है। और अगर कोई कंपाउंड नेसेंट ऑक्सीजन बना सकता है तो वो हर हाल में क्या होगा, oxidising agent होगा ही होगा, वो उसकी ऑक्सीकारक प्रवृत्ति है, वो जरूर आएगी। ठीक है, तो, अ, ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर का रीज़न क्या हो गया कि sulphuric एसिड को गर्म करने पर नेसेंट ऑक्सीजन मिलता है, जिसकी वजह से, अ, ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर शो करता है। इसके, अ, अगर आपको आंसर लिखना है तो इसके क-, अ, लिए आप कुछ इक्वेशंस दे सकते हैं। जैसे, अ, मान लेते हैं कि आप कॉपर से रिएक्शन करा दीजिए, ठीक है। अब यहाँ देखिए कॉपर का जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो जीरो है, यहाँ पर बन जाएगा क्या, कॉपर सल्फेट बन जाएगा। यहाँ कॉपर से ऑक्सीडेशन नंबर देखिए, मैं पूरा रिएक्शन नहीं लिख रहा हूँ, ये आपके लिए ही रहेगा, ठीक है। कॉपर जीरो से प्लस टू में आया है कि नहीं आया है, और अगर ये जीरो से प्लस टू में आया है तो इसका ऑक्सीडेशन हुआ कि नहीं हुआ। Always remember while writing your answer, जब आप अपना आंसर लिख रहे हो तो उसको एग्जाम्पलीफाई करना ना भूलें, है ना। कुछ रिएक्शंस वगैरह दे दीजिए, थोड़ा सा अच्छा रहता है वो। तो sulphuric एसिड के कई सारे ऐसे रिएक्शन हैं, पर हमने यहाँ पे ये रिएक्शन भी अधूरा ही है, पर आप इसको खुद से करिएगा, ज़्यादा सही रहेगा ये, ठीक है। कॉपर जब रिएक्ट कर रहा है sulphuric एसिड से तो कॉपर का जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो जीरो से कन्वर्ट हो रहा है प्लस टू में। तो ये एक इसका, अ, छोटा सा एक्सप्लेनेशन हो गया, आप इसको अपने वर्ड्स में लिख करके, अ, देखेंगे, ये आपके लिए अच्छा रहेगा बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से कि sulphuric एसिड बहुत अच्छा oxidising agent भी होता है, बहुत अच्छा ऑक्सीकारक है। उसका रीज़न क्या है, ये नेसेंट ऑक्सीजन देता है गर्म करने पे। और दूसरा, अच्छा इसका आप इक्वेशन लिख सकते हैं। दूसरे इसमें जो क्वेश्चन था वो क्या था कि ये बहुत अच्छा क्या है, dehydrating agent भी है। dehydrating agent, dehydrating agent का मैंने आपको बता रखा है कि dehydrating agent वो होते हैं जो वाटर मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, है ना, मतलब जो पानी सोख लेने का काम करते हैं वो क्या कहलाते हैं, dehydrating agent कहलाते हैं। तो ये ठीक है, ये बहुत अच्छा dehydrating agent है। हम लोगों ने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जब पढ़ी थी तो उसमें देखा था कि कई सारे ऐसे रिएक्शंस हमको दिखाई दे रहे थे जहाँ पर ये sulphuric एसिड ही रिएक्शन को आगे गवर्न कर रहा था। मैंने कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स आपको दे रखे हैं जहाँ पर sulphuric एसिड के अलावा कोई और कैटलिस्ट का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा था, ठीक है। तो क्या-क्या था, जैसे अगर आपको एथेनॉल से सल्फ्यूरिक एथीन बनाना है, है ना, acid catalysed dehydration of alcohol, है ना, अम्ल उत्प्रेरित अल्कोहल का जो विघटन है, ठीक है। <coughs> यहाँ पर क्या बनता था, C S two double bond C S two और साथ में क्या निकला, एच टू ओ निकला, ठीक है। ये रिएक्शन आप देखें रिवर्सिबल रिएक्शन है। अब अगर आप इक्विलिब्रियम के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करें तो आपको पता है कि अगर ये अमाउंट ज़्यादा रहा, अगर प्रोडक्ट हमारा ज़्यादा होगा, ठीक है, तो रिएक्शन जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड करेगा। रिएक्शन क्या होगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड करेगा। और ऐसे केस में हमको क्या चाहिए कि रिएक्शन हमारा फॉरवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड करे, ये ना हो जबकि हमको क्या मिले, फॉरवर्ड डायरेक्शन का रिएक्शन मिलता हुआ दिखाई दे, ठीक है। तो क्या करना होगा इसके लिए हमको, इसके लिए हमको करना क्या है कि हम इसमें से जो हमारा प्रोडक्ट है उसको निकालते चलें, क्योंकि जब हम प्रोडक्ट जैसे जैसे बनता जाएगा उसको निकालते जाएंगे तो यहाँ की जो कंसंट्रेशन है, राइट हैंड साइड में जो कंसंट्रेशन है प्रोडक्ट की, वो बहुत ज़्यादा नहीं होगी, और बहुत ज़्यादा नहीं होगी तो ये रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगा नहीं। हमेशा ध्यान दीजिएगा कि अगर रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो रिएक्टेंट डिकम्पोज करेगा, अगर प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो प्रोडक्ट डिकम्पोज करेगा, अगर रिएक्टेंट डिकम्पोज करता है तो प्रोडक्ट बनता है, और अगर प्रोडक्ट डिकम्पोज करेगा तो क्या बन जाएगा, रिएक्टेंट बन जाएगा। तो हमारा मेन एम तो ये है ना कि हम रिएक्टेंट को डिकम्पोज करवा के प्रोडक्ट बना लें, या फिर ये है कि प्रोडक्ट को ही डिकम्पोज होने दो और वापस से जो रिएक्टेंट जहाँ से हम चले थे वहीं पर पहुँच जाए, ये तो है नहीं। तो करना क्या होता है कि अगर हम रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना रहे हैं तो ये कंडीशन को अवॉइड करने के लिए कि बैकवर्ड रिएक्शन का रेट बहुत फास्ट ना होने पाए, ठीक है, बैकवर्ड रिएक्शन का रेट बहुत फास्ट ना होने पाए, हम इसी प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन को रेगुलेट करते हैं, बदलते रहते हैं। और बदलने का मतलब क्या है कि जैसे जैसे प्रोडक्ट बन रहा है वैसे वैसे प्रोडक्ट को आप निकालते जाइए, है ना। मान लेते हैं एक बीकर में रिएक्शन हो रहा है, तो जैसे जैसे एथीन बन रही है वैसे वैसे आप एथीन और वाटर मॉलिक्यूल को निकालते जाइए। अगर आप निकालते जाएंगे तो क्या होगा कि यहाँ की कंसंट्रेशन बढ़ने नहीं पाएगी और रिएक्शन के हर पॉइंट पे अल्कोहल की ही कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, और अगर ऐसा हुआ तो फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट ही फास्ट होगा, बैकवर्ड रिएक्शन का रेट स्लो होगा, ठीक है। वही हमारे लिए बेनिफिशियल होगा, वही हमारे लिए लाभदायक है। तो यहाँ पर sulphuric acid के अलावा कोई और कैटलिस्ट का इस्तेमाल करना थोड़ा सा नाजायज़ आप मान सकते हैं कि बहुत अच्छा नहीं मान सकते इसको। रीज़न क्या है कि sulphuric acid एक बहुत अच्छा dehydrating agent है, है ना। हमने कहा ना कि ये प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन को कम करना है, तो अब अगर आप sulphuric acid यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे तो sulphuric acid एक कैटलिस्ट के जैसे तो बिहेव करता ही करता है इस रिएक्शन में, रिएक्शन को कैटलाइज करता है, ठीक है, लेकिन ये एक dehydrating agent के जैसे भी बिहेव करके इस वाटर मॉलिक्यूल को क्या करता है, एब्जॉर्व करता है, ठीक है, Absorbed by sulphuric acid. इस जल के अणु का अवशोषण कौन कर लेता है? sulphuric एसिड कर लेता है। और अब बताइए कि अगर ये ख़त्म हो गया, सल्फर जो वाटर मॉलिक्यूल बना है उसको sulphuric एसिड ने सोख लिया, तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कम हुई कि नहीं हुई? आपको निकालने की जरूरत पड़ेगी क्या? फिर आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा। तो sulphuric एसिड का यहाँ पे दो काम होता है, एक तो रिएक्शन को कैटलाइज करता है और साथ ही साथ रिएक्शन के रेट को भी ये रेगुलेट कर सकता है। कैसे? ये वाटर मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब करके, ठीक है। तो ये इसका एक dehydrating रिएजेंट होने का एक एग्जाम्पल है। इसके अलावा भी अगर आप चीनी में sulphuric एसिड डाल दें तो क्या कहते हैं, जो चीनी के अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स है वो सब क्या हो जाएंगे, सबका सब एब्जॉर्ब हो जाएगा, चीनी काली पड़ जाती है, ठीक है। तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे हैं, तो आप ऐसे एग्जाम्पल लिखें जिसके रिएक्शंस आप दे सकें, ठीक है। तो ये sulphuric एसिड के एक ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट होने का और एक dehydrating agent होने का सोल्यूशन था, ठीक है। Thank you.